नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं विरत दुबे और इस श्रृंखला की जिसमें हम आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ रहे हैं उसकी अगली कड़ी में अब आपके समक्ष हूं। आज हम 18वां भाग पढ़ रहे हैं और 18वें भाग में आधुनिक भारत का जो इतिहास है उसमें तमाम सारी चीज़ों के बारे में आज हम जानकारी लेंगे। परंतु उस जानकारी को देने से पहले आप लोगों को मैं बता दूं कि StudyIQ IAS हिंदी ने यूट्यूब चैनल पर पूरे वर्ष भर के विषयवार क्रमबद्ध तरीके से अध्ययन की शुरुआत करी है टॉपिक वाइज, जिसमें करंट अफेयर्स की सारी चीज़ें कवर की जाएंगी। इसमें इसके लिए एक प्रोग्राम चलाया गया है जिसका नाम है लक्ष्य UPSC पीटी 2023। लक्ष्य UPSC पीटी 2023 प्रोग्राम दोपहर एक बजे चल रहा है, जिसमें भारतीय राज्य व्यवस्था से शुरुआत की गई है। इसके अलावा इसके बाद धीरे धीरे तमाम सारे दूसरे जो ये आपको विषय दिख रहे हैं, अर्थव्यवस्था, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, कला संस्कृति, पर्यावरण पारिस्थितिकी, विज्ञान प्रौद्योगिकी, बजट या योजना से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं वो आपको प्रदान की जाएंगी। आशा करते हैं कि आपको ये लक्ष्य प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा होगा। यूट्यूब पर बहुत सारे प्रोग्राम्स हम लोगों के द्वारा निःशुल्क आपके लिए अवेलेबल हैं, तो ये उनमें में से एक शानदार चीज़ है जो आगामी पीटी 2023 के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकती है, क्योंकि हमारे पास समय काफ़ी कम बचा है तो हम उसके लिए कोई नियत कोर्स आपके समक्ष नहीं प्रस्तुत कर पाए हैं। हालांकि इस कमी को पूरा करने के लिए कि हम लोग 2023 में कुछ नहीं कर पाए हैं, तो 2024 के लिए आपके लिए प्रयासरत है। हम लोग इकाई दो में हैं। इस एटीन्थ पार्ट में हम इकाई दो में ब्रिटिश सुदृढ़ीकरण के बारे में पढ़ रहे हैं और धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए हम बंगाल तक पहुंच चुके हैं। आज हम बंगाल में बक्सर के युद्ध के बारे में जानेंगे। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई जानकारी हमसे प्राप्त करनी हो, किसी जो हमारे पास में जितने भी StudyIQ IAS Hindi YouTube channel पर या फिर ऐप के किसी फीचर के बारे में आपको जानकारी प्राप्त करनी हो, तो आप बेझिझक अपनी परेशानी हमें लिख करके टेलीग्राम पर भेज सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर भी आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। ठीक है, तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर जरूर जुड़िए, विरत दुबे जीरो वन। ठीक है, टेलीग्राम से जुड़ने के लिए इसे आप स्कैन कर सकते हो और आप यहां से हमें कनेक्ट कर सकते हो। ये सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, आप अपने किसी भी प्रकार के विचार, चाहे वो कोर्स से रिलेटेड हो या फिर किसी प्रकार की बाधा में हो आप, इत्यादि चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बाकी पीडीएफ्स जो हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाया करेंगी। इस लेक्चर की पीडीएफ भी आपको यहीं पर मिलेगी। ठीक है।
यूरोपियों के आगमन से लेकर के ब्रिटिश सुदृढ़ीकरण तक की कहानी में हम लोग पढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं लगातार, और बढ़ते हुए हम अंग्रेजों की बंगाल विजय में अब हम बक्सर के युद्ध की तरफ पहुंच चुके हैं। आज के इस सेशन में हम जानेंगे कि बक्सर का युद्ध क्यों हुआ, उसके क्या कारण रहे होंगे और उस दौरान बंगाल के कौन-कौन से नवाब थे जो इसमें इंक्लूडेड थे। साथ ही आपको मालूम है कि बक्सर के युद्ध में दो और राज्यों का भी योगदान होता है, जिसमें आप केंद्रीय शक्ति के रूप में मुगलों का नाम ले सकते हैं और स्थानीय के रूप में अवध में जो अवध के नवाब हुआ करते थे उनका इंटरफियर भी देखने को मिलता है। तो उनके बारे में भी हम जानेंगे। अंततः इस युद्ध के क्या परिणाम हुए और उनकी क्या उपलब्धियां हुई अंग्रेजों की इस युद्ध के दौरान, उसके बारे में जानेंगे। अब बारी है एक महत्वपूर्ण सूचना की जो लगातार विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से आप तक पहुंचाई जा रही है। लगातार आपको मालूम है कि 14 फरवरी से 14 फरवरी 2023 शाम 6 बजे से UPSC के लिए फाउंडेशन कोर्स प्रारंभ हुआ है और ये जीएस के लिए है, जनरल स्टडीज के लिए, यानी सामान्य अध्ययन के लिए ये फाउंडेशन कोर्स ऑनलाइन प्रारंभ हो चुका है, जिसमें ये तमाम सारी दिग्गज फैकल्टीज आपके समक्ष उपस्थित हैं अलग-अलग विषयों से लेकर के। आशा करते हैं आप इन सब लोगों से परिचित हो चुके होंगे, क्योंकि इसके लिए आपके लिए कार्यक्रम प्रस्तुत किया गया था। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप लाइव कोर्स परचेज अभी तक नहीं किए हैं तो आज है भाई 6 तारीख, आज 6 तारीख है और 7 फरवरी तक यानी कल तक, 7 फरवरी तक ही आपको इस कोड की सुविधा दी जा रही है। विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको इस फाउंडेशन बैच में एडमिशन मिलेगा इस प्राइस पर। अदरवाइज फिर इसके बाद इसका रेज रेट जो है वो बढ़ने की संभावना है, इसका जो प्राइस है वो बढ़ने की संभावना है, इसलिए 7 फरवरी तक आप एडमिशन ज़रूर ले लें और अपने भाइयों, बंधुओं और मित्रों को भी ज़रूर बताएं। ठीक है, तो इस कोड का इस्तेमाल कर, ज़रूर करिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। उससे पहले मैंने पिछले सेशन में भी आपको एक प्रश्न दिया था सॉल्व करने के लिए, आशा करते हैं कि आपने सॉल्व करके हमें भेजा होगा। आगे हम चर्चा करेंगे। क्योंकि बक्सर का युद्ध हमें पढ़ना है तो बंगाल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण स्थल हैं जिनके बारे में हमको जानना जरूरी है। आइए पहले डालते हैं उन पर नजर, जिससे कि आपको ज्योग्राफिकली समझ में आए कि कौन सी चीज कहाँ पर है। ठीक है, चलिए ये देखिए जरा, यहाँ पर पिछली बार भी मैंने आपको बताया था, ये एरिया जो है ये आपका पटना है। ठीक, चलिए कुछ पॉइंट्स मैं आपके सामने लिख दे रहा हूँ डिफरेंट कलर में, जिससे कि आप आसानी से इसे पहचान सकें। ये वाला जो हिस्सा है आप ये देख रहे हैं, ये पटना है। ठीक है, पटना के बगल में ये है जगह बक्सर, तो पटना और बक्सर के बारे में आपको यहाँ पर थोड़ा स्पष्ट दिख रहा होगा। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर ये है कलकत्ता, ये है प्लासी जहां पर हम युद्ध करा चुके हैं, ये है मुर्शिदाबाद। ठीक, यहाँ के कुछ हिस्से आपको इस तरीके से याद रखने हैं। उसके बाद इस जगह पर आ जाइए, यहाँ पर आपको बर्दवान मिल रहा है, ये बर्दवान है, ये प्लासी जो कि मैंने इस वाले मैप में भी दिखाया आपको, ये है मिदनापुर, यहाँ पर आपको चिटगांव देखने को मिलेगा, ये चिटगांव है या चटगांव इस तरीके से बोला जाता है, और ये है कलकत्ता, ठीक है। तो ये तमाम सारे जो जगहें हैं आपको याद रखनी है। अभी इसमें बर्दवान, मिदनापुर, चिटगांव, प्लासी, और ये देखिए प्लासी से, प्लासी यहाँ पर है, प्लासी से थोड़ा ऊपर जाएंगे यहाँ पर आपको ये आपको मिलेगा बक्सर और पटना, ठीक है। क्लियर हो रही बात? तो यहाँ पे बक्सर और पटना भी आपको यहीं पर मिलेंगे। इधर ही कहीं पर आपका जो है आ, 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 मंगोर या कह सकते हैं कि या दूसरी इस तरीके की जो जगहें हैं वो आपको देखने को मिलेंगी। मुंगेर, मुंगेर जगह यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो ये तमाम सारी जो जगहें हैं वो आपको ध्यान रखनी चाहिए। दक्षिण भारत की चीज़ें क्यों नहीं बता रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ें आप पहले पढ़ चुके हो। तो बंगाल के आसपास की जगहें आई होप कि आपको स्पष्ट हो गई होंगी। जब इन जगहों का नाम इस्तेमाल होगा तो आप इस मैप को जरूर ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम बंगाल विजय को बढ़ाते हैं आगे, और बंगाल विजय की कहानी को आगे बढ़ाते समय हम चर्चा कर लेते हैं सीधा किस पर, बक्सर के युद्ध पर। बंगाल विजय में आज हम पढ़ेंगे बक्सर का युद्ध। बक्सर का युद्ध। पिछली कहानी में मैंने आपको बताया कि प्लासी के युद्ध में किस तरीके से नवाब सिराजुद्दौला को पराजित किया गया, और नवाब सिराजुद्दौला पराजित होने के पश्चात आप जानते हैं कि जो मीर जाफर है उसने धोखा दिया था और नवाब बनने की इच्छा से उसने ब्रिटिशर्स के साथ संधि करी थी, क्लाइव के साथ संधि करी थी। इसका दुष्परिणाम ये हुआ कि आगे चल करके मीर जाफर है वो जब प्लासी का युद्ध हुआ तो अपनी सेना के साथ अस्थिर खड़ा रहा, मतलब उन्होंने सहायता नहीं करी या स्थिर खड़ा रहा, उन्होंने सहायता नहीं करी सिराजुद्दौला की, और इस कारण से सिराजुद्दौला की हार हुई। फलतः आगे चल करके बंगाल का नवाब जो बना वो मीर जाफर बना। तो बक्सर के युद्ध में हम पहुंचेंगे, लेकिन हमें उसके पहले मीर जाफर के बारे में पढ़ना होगा। और जब हम मीर जाफर के बारे में पढ़ रहे होंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि आपको मालूम है कि ये ब्रिटिशर्स के रहमो करम से गद्दी पर बैठे हुए थे सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के 1760 तक। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध होता है और वहां से लेकर के 1760 तक मीर जाफर का पहला कार्यकाल है। मीर जाफर बंगाल में दोबारा गद्दी पर बैठेगा, लेकिन उससे पहले का जो कार्यकाल है वो 60 तक है। वास्तविक रूप में देखा जाए तो ब्रिटिशर्स जो थे वो बंगाल के लिए कठपुतली चाहते थे, और वो कठपुतली बनकर के रहना सिराजुद्दौला को बर्दाश्त नहीं था। परंतु फिर भी अपने ही लोगों के द्वारा, अपने ही सेनापतियों के द्वारा दिए गए धोखे के कारण जब युद्ध में हार होती है तो तख्ता पलट भी होता है, और तख्ते पलट के परिणाम के रूप में मीर जाफर सत्रह सौ सत्तावन में गद्दी पर बैठता है।
पर पिछला सेशन जब मैंने ख़त्म किया था तो आपसे पूछा था कि क्या मीर जाफ़र सच में बंगाल को ब्रिटिशर्स के हाथों लुटने देना चाहता था, या फिर उसने कुछ ऐसे कार्य किए जिसकी वजह से जो ब्रिटिशर्स थे वो इसको गद्दी से हटाने की सोचने लगे होंगे। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं कि शुरुआत में वास्तविक रूप में इसने बंगाल के ऊपर केवल अपनी नवाबी का ही ध्यान रखा और बंगाल की सुरक्षा का और उसकी अर्थव्यवस्था का कोई खास ध्यान नहीं रखा। एक तरीके से इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि जो व्यक्ति अपने प्रशासन को किसी दूसरे के हाथ में गिरवी रख चुका हो, जिसने अपनी अर्थव्यवस्था को, जिसने अपनी विदेश नीतियों को दूसरों के हाथों में गिरवी रखना शुरू कर दिया हो, ऐसे आदमी को या ऐसे शासक को हम कह सकते हैं कि वह एक अयोग्य शासक हो सकता है। और धीरे धीरे करके ब्रिटिशर्स इसके समय में खजाना खाली करते चले गए। साथ ही साथ मीर जाफर के सामने अब ये खजाना का खाली होना, ये धीरे धीरे कुछ समय बाद उसकी परेशानी का एक कारण भी बनने लगा। मतलब कुछ समय बाद उसे ये समझ में आया कि वास्तविक रूप में ब्रिटिशर्स तो हमें पूरी तरीके से ही, उसे लगा था कि हम ब्रिटिशर्स की सहायता से नवाब बन जाएंगे, जो थोड़ा बहुत मांगा जाएगा वो दे देंगे और जो सहायता करनी होगी कर देंगे, हमें क्या करना है, हमें तो नवाबी चाहिए थी। लेकिन वास्तविक रूप में ब्रिटिशर्स उसे कमजोर ही करते चले गए और जब उसे यकीन हुआ कि हमारा खजाना बहुत ज़्यादा खाली हो रहा है, तब उसे परेशानी होने लगी। उसकी परेशानी सिर्फ यही नहीं थी, बल्कि उसके समय में कुछ जो डिफरेंट डिफरेंट जगहों के जो जागीरदार थे या फिर हम कह सकते हैं कि जमींदार वगैरह जो थे, उन लोगों ने भी विद्रोह करने शुरू कर दिए थे। जैसे बिहार में राम नारायण करके एक थे, उड़ीसा में राजा राम थे, पूर्णिया के राजा थे गुलाब सिंह और वहां का एक जमींदार था अली खान। इन सब से उसकी पटरी खाना बंद हो चुकी थी और वो इन सबको सबक भी सिखाना चाहता था, क्योंकि अंग्रेज तो राजस्व में कमी कर ही रहे थे, साथ ही इन जमींदारों से भी आर्थिक नुकसान उसे होने लगा था। लेकिन समस्या ये है कि ये सारे विरोधी रॉबर्ट क्लाइव और उस समय के वॉटसन, क्लाइव और वॉटसन वही थे जिन्होंने सिराजुद्दौला को प्लासी के युद्ध में हराया था, वो सारे लोग क्लाइव और वॉटसन के शरण में जाने लगते हैं और उनकी मध्यस्थता के कारण इनके आपसी विवाद जो हैं वो कुछ शांत हो जाते हैं। लेकिन बात यह है कि अगर अगर आपके इस तरीके के जो इंटरनल अफेयर्स हैं, जिसमें आपके जो ज़मींदार हैं और एक आप नवाब हैं, इनके बीच में होने वाले जो भी मनमुटाव हैं या संघर्ष हैं या किसी भी प्रकार के विरोध हैं, इनके विरोध को सॉल्व करने के लिए यदि अगर आप विदेशी शक्तियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी वॉटसन और क्लाइव की मध्यस्थता से अगर ये विवाद शांत कराए जा रहे हैं, तो इसका अर्थ ये हुआ इसका अर्थ ये हुआ कि जो आंतरिक प्रशासन है, उस आंतरिक प्रशासन में यह राजा या यह नवाब स्वतंत्र नहीं था। तो हम ये कह सकते हैं कि मीर जाफर अल्टीमेटली एक अंग्रेजों का कठपुतली बनकर रह गया, अंग्रेजों का कठपुतली बनकर रह गया। और इसकी इच्छा क्या थी? नवाब बनने की। तो नवाब ये केवल पद से बना, लेकिन वास्तविक रूप में जो नवाब का ओहदा, हैसियत और जो रुतबा होता है वह पाने के लिए हमेशा संघर्ष करता रहा। मैंने आपको बताया कि इसके अपने आंतरिक प्रशासन पर भी इसकी स्वतंत्रता नहीं रही। आंतरिक प्रशासन, आंतरिक प्रशासन जो था पर भी उसकी पकड़ नहीं रही, उसकी पकड़ नहीं रही। और जब आंतरिक प्रशासन पर भी इसकी पकड़ मजबूत नहीं रही तो हम कह सकते हैं कि यह काफी हद तक अयोग्य था। ठीक है, काफी हद तक ये अयोग्य माना जा सकता है। देखिए, इतिहास में हमें अपनी तरफ से कुछ नहीं जोड़ना है। इतिहास में हमें यह घोषित नहीं करना है कि मीर जाफर योग्य था या अयोग्य था। हमें यह देखना है कि उसके कार्य किस तरीके से थे, इतिहास में उसका कैसा वर्णन किया गया है, या फिर उसने क्या काम किए हैं जो उसका इतिहास बन रहे हैं, और उन इतिहास से निष्कर्ष हमको निकालना चाहिए। मेरी बात आपको शायद समझ में ठीक तरीके से आ रही होगी। बहरहाल, आर्थिक जब अवस्था बहुत ज्यादा बिगड़ने लगी तो नवाब जो है और जो दूसरे जमींदार जो हैं, जमींदारों ने और ब्रिटिशर्स ने मिलकर के इसी नवाब को अयोग्य ठहराना शुरू कर दिया। मतलब आप सिलसिला देखिए, पहले ब्रिटिशर्स और जो दूसरे लोग थे वो सब अंग्रेजों से मिलकर के इसको नवाब बनवाते हैं और ये ये इच्छा रखते हैं कि ये लगातार हमें दोहन करने देगा। स्वाभाविक सी बात है, जब उसके इंटरनल डिस्प्यूट्स होते हैं, आंतरिक विरोध होते हैं, तो उसमें रॉबर्ट क्लाइव और वॉटसन इंटरफियर करके उस पर भी अपना एक तरीके से काबू करने का प्रयास करते हैं। तो इन सब चीजों का अल्टीमेट परिणाम ये निकलता है कि मीर जाफर के समय में आर्थिक व्यवस्था जो थी, आर्थिक जो व्यवस्था थी, व्यवस्था पूरी तरीके से क्या हो गई, बेकार हो गई। और जब आर्थिक व्यवस्था पूरी तरह से बेकार हो गई तो इसका जिम्मेदार नवाब को ही ठहराया गया। ठीक है, इसका जिम्मेदार कौन हुआ? इसका जिम्मेदार वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो ये नहीं है, हालांकि है भी। भाई आप इस तरीके से कमजोर शासक क्यों थे? क्यों आपने अपने पूर्व नवाब के खिलाफ अंग्रेजों की सहायता करी? और अगर अंग्रेजों की सहायता करी तो आप ये कैसे भूल गए कि अंग्रेज आपके सगे नहीं हैं? हालांकि मीर जाफर अंग्रेजों की मित्रता से इस प्रकार से जुड़ा हुआ था कि जब आपने देखा कि प्लासी के युद्ध से पहले एक ब्लैक होल घटना हुई थी तो तमाम सारे अंग्रेजों और अंग्रेज परिवार को इसने जो है अपने घर में शरण दी थी, बचाया था उस युद्ध में। तो वहीं से अंग्रेजों की निकटता आनी शुरू हो चुकी थी और उसी निकटता के कारण आपने देखा कि ये फिर आगे नवाब बनने की इच्छा रखने लगता है, अंग्रेजों से प्रलोभन देते हैं। बहरहाल 1760 में रॉबर्ट क्लाइव जो है, 1760 यानी 1760 में रॉबर्ट क्लाइव वापस चला गया। रॉबर्ट क्लाइव वापस चला गया। कहाँ वापस चला गया? वहीं लंदन जहां से आया था, वापस चला गया। लेकिन इधर इसी दौरान इस आर्थिक अव्यवस्था के लिए जिम्मेदार ठहराया गया नवाब को, और उस समय एक टेम्परेरी गवर्नर के रूप में एक व्यक्ति मौजूद थे, कार्यवाहक गवर्नर के रूप में एक व्यक्ति मौजूद थे जिनका नाम था हॉलवेल। अब हॉलवेल का नाम आते ही आपको कुछ याद आया होगा। हॉलवेल जो है ये क्या थे वहां के? कार्यवाहक कार्यवाहक गवर्नर थे, ठीक है। और नए गवर्नर के आने तक ये कार्यवाहक गवर्नर ही रहा। तो हॉलवेल ने अपने आकलन से ये पाया कि इन सब के लिए जिम्मेदार मीर जाफर को ठहराया जाए, और अब मीर जाफर हमारे काम का नहीं रहा, क्योंकि उन्हें लगने लगा था कि मीर जाफर कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स के विरोधी या विरोधी लोगों से या विरोधी यूरोपीय शक्तियों से मिलने लगा है। एक जुलाई 1760 को एक नया गवर्नर भारत आया जिसका नाम था विंसिटार्ट, ठीक है। ये पहले तो जब ये रॉबर्ट क्लाइव चला जाता है, हॉलवेल जब बनता है, गवर्नर कार्यवाहक होता है, तो ये प्रयास करता है, किस चीज़ का प्रयास करता है या घोषणा करता है या प्रयास करता है कि नवाब नवाब पद से हटाया जाए मीर जाफर को, मीर जाफर को, ठीक है। इतना सा पॉइंट समझ में आ गया कि नहीं? अब मीर जाफर को जब हटाए जाने की बात चल ही रही थी, उसी समय विंसिटार्ट जो है, विंसिटार्ट जो है ये गवर्नर बनकर के आया, ये गवर्नर बनकर के आया। और फिर विंसिटार्ट ने हॉलवेल जो था उसके जो उस, जो उसने डिसीजन लिया था या फिर उसने जो सलाह दी थी, उस सलाह को उसने माना, मान करके इसे पद से हटाने की योजना बना डाली। किसे? इस मीर जाफर को। ये वही मीर जाफर है जो इन्हीं अंग्रेजों की सहायता से बंगाल का गवर्नर बना था, लेकिन विंसिटार्ट अब इसे हटाने का प्लान करने लगा। अब आपके मन में आ रहा होगा कि आखिर हॉलवेल और विंसिटार्ट क्यों हटाना चाहते थे इसे, क्योंकि मीर जाफर तो भले ही विरोध करना चाहता हो पर अभी भी अंग्रेजों के कंट्रोल में ही था, परंतु फिर भी ऐसा क्यों हो रहा था? तो कुछ चीजें थी, जैसे कि मीर जाफर जो था उसका कारण क्या था? जाफर जो था वो डचों से मुलाकात करने लगा था, डचों से मुलाकात, क्योंकि जाफर जो है वो डचों से मुलाकात करने लगा, इसलिए उन्हें लगा कि डचों के सहयोग से वो अपनी सैन्य शक्ति को मजबूत कर रहा है या फिर आर्थिक शक्तियों को ठीक करने का प्रयास कर रहा है। जबकि पूर्व की जितनी संधियां हुई थी उसमें बार बार ये चीज दोहराई गई थी कि जो भी ब्रिटिशर्स से संधि करेगा वो ब्रिटिश विरोधी शक्तियों से मुलाकात नहीं करेगा, खासकर की यूरोपियन शक्तियों से। अब दूसरी तरफ अगर नवाब को देखें तो नवाब को भी इनसिक्योरिटी फील होने लगी थी, और सबसे ज्यादा उसे इनसिक्योरिटी फील हो रही थी राय दुर्लभ से। राय दुर्लभ वही व्यक्ति है जिसने मीर जाफ़र के साथ मिल करके प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला का विरोध किया था या सिराजुद्दौला के के पक्ष में खड़े नहीं हुए थे, स्थिर रहे थे। राय दुर्लभ भी सेनापति था और जब इनके राय दुर्लभ के साथ संबंध खराब हुए तो राय दुर्लभ जो है वो किसके शरण में गया? राय दुर्लभ जो था वो राय दुर्लभ अंग्रेजों की ही शरण में था। ये पूरी तरीके से अभी भी अंग्रेजों की शरण में था। ठीक है, तो इससे राय दुर्लभ से भी खतरा महसूस होने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि राय दुर्लभ जो है हमें अपदस्थ कर दे या अपदस्थ करने का प्रयास करें, अंग्रेज इसकी सहायता से अपदस्थ करने का प्रयास करें। नवाब को एक प्रॉब्लम और भी थी, एक समस्या और भी थी। नवाब को यानी कि ये जो मीर जाफर है इसे एक समस्या तो राय दुर्लभ से थी और दूसरी समस्या जो है वो शाह आलम द्वितीय से होने वाली थी। शाह आलम द्वितीय। अब ये शाह आलम द्वितीय कौन है ये आपको मालूम है कि ये मुगल बादशाह बनने वाले थे। मुगल बादशाह आलमगीर द्वितीय के ये बेटे थे, ये मुगल बादशाह बन रहे थे, मुगल बादशाह। ठीक है, इनकी भी ताजपोशी होने वाली थी। तो शाह आलम द्वितीय जो है वो मुगल बादशाह बनने वाले थे। इन्हीं को अली गौहर के नाम से जाना जाता है, शाह आलम द्वितीय अली गौहर के नाम से जाना जाता है, जो आलमगीर सेकंड का बेटा है। 1759 में ये बादशाह बना और जब ये 1759 में बादशाह बना तो इन्होंने बंगाल की ओर नजर डाली। ये चाहते थे कि बंगाल फिर से पूरी तरीके से आ, मतलब एक जैसे स्वतंत्र बंगाल के रूप में आ चुका था ना, अब ये स्वतंत्र बंगाल की स्वतंत्रता को फिर से कैप्चर करके उसे मुगलों के अंतर्गत पूरी तरीके से मिलाना चाहते थे। इन सब स्थितियों का खतरा जो है वो जाफर को था। स्वाभाविक सी बात है कि जाफर ने मुलाकात यहाँ की होगी, जाफर ने यहाँ पर इनका विरोध करने का प्रयास किया होगा। एक और समस्या मीर जाफर के पास थी और वो समस्या ये थी कि मीर जाफर का जो बेटा था मीरान, जिसने सिराजुद्दौला को मरवा डाला था, तो वो मीरान जो था उसकी मृत्यु हो गई। तो जाफर के बेटे की मृत्यु होने के बाद जाफर के बेटे मीरान की मृत्यु हो गई और जब इसकी मृत्यु हो गई तो इसकी मृत्यु के बाद उत्तराधिकार का संघर्ष होना तय हुआ। उत्तराधिकार उत्तराधिकार का संघर्ष हुआ और इस संघर्ष ने एक बार फिर से ब्रिटिशर्स को खुले तौर पर बंगाल में इंटरफियर करने का मौका दिया। अब यह मौका कैसे बना? यह मौका इस प्रकार से बना कि जहां जाफर का बेटा जब मीरान की जब मृत्यु हो गई तो उत्तराधिकार के लिए मीर जाफर का दामाद मीर कासिम और जाफर के बेटे मीरान के बेटे के बीच में संघर्ष शुरू हो गया। यानी मीरान के बेटे बनना चाहते थे, यानी कि जाफर का जो पौत्र है और जो जाफर का दामाद है, इन दोनों के बीच में उत्तराधिकार को लेकर के संघर्ष शुरू हो गया और अंग्रेजों ने जाफर के दामाद का साथ दिया। अंग्रेजों ने चूंकि जाफर के दामाद का साथ दिया और इधर अंग्रेज जो हैं इसे गद्दी से हटाना भी चाहते थे, तो एक तरीके से जाफर के अल्टीमेट के तौर पर या फिर उसके विकल्प के तौर पर उन्होंने मीर कासिम को पाया। तो आगे चल करके मीर जाफर का ये वाला जो कार्यकाल है, पहला कार्यकाल 1760 में समाप्त हो जाता है। यहां यह भी ध्यान रखना है कि 1760 में ही आपने देखा कि वॉन्डी वॉश का युद्ध हो चुका है, जिसमें ब्रिटिशर्स जो है वो जीतेंगे भी, ठीक है। तो भाई यहां पर अब जो है मीर कासिम आएगा। कौन आएगा? मीर कासिम। अब हम लोग मीर कासिम के बारे में जानेंगे। मीर कासिम 1760 में बंगाल का नवाब बना और ये 1763 तक बंगाल का नवाब बना रहा। 1763 में कुछ युद्ध हुए अंग्रेजों के साथ इसके, और इसे बंगाल छोड़ करके जाना पड़ा और इसी कारण 1764 में आगे चल करके बक्सर का युद्ध होता है। तो मैं पृष्ठभूमि तैयार कर रहा हूं और उसी समय आपको शासक भी पता चलते जा रहे हैं। मीर कासिम की अगर हम बात करें तो मीर कासिम भी मीर जाफर की तरह बंगाल की नवाबी चाहता था, लेकिन दोनों में, दोनों की इस चाहत में समानता होने के बावजूद भी मीर कासिम और मीर जाफर में अंतर था। अंतर यह था कि मीर कासिम अच्छी तरीके से जानता था कि मीर जाफर जिस तरीके से गद्दी पर बैठाए गए हैं उसी प्रकार से अंग्रेज हमारा लाभ भी उठाएंगे अगर हम ब्रिटिशर्स की सहायता से राजा बनते हैं तो। इस चीज को ध्यान में रखते हुए 27 सितंबर 1760 में मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच में समझौता हुआ। तो आप ध्यान रखेंगे 1760 में मीर कासिम और अंग्रेजों के मध्य क्या हुआ, एक समझौता हुआ और इसी समझौते का परिणाम था कि मीर कासिम 1760 में बंगाल का नवाब बना। अब इसमें जो संधियां तय हुई वो क्या थी, उस संधि को अगर हम ध्यान देंगे तो हमें पता चलेगा कि थोड़ी दूरदर्शिता का प्रदर्शन जो है इसने किया है। जैसे सबसे पहले स्वाभाविक सी बात है कि अंग्रेजों ने अपना फायदा देखा होगा और इस फायदे के तौर पर बर्दवान, मिदनापुर और चटगांव, बर्दवान, इसके अलावा चटगांव और मिदनापुर, मिदनापुर। ये जो जगहें थीं, इन जगहों को अंग्रेजों के हवाले किया गया, यानी इन पर अब अधिकार जो है वो किसका होगा? अंग्रेजों का अधिकार होगा और ये स्थायी रूप से दे दिए जाएंगे। अंग्रेजों को कैसे दे दिए जाएंगे? स्थायी रूप से, स्थायी रूप से अंग्रेजों को दे दिए जाएंगे। और इन सब का परिणाम ये हुआ कि जब ये स्थायी तौर पर ब्रिटिशर्स को दे दिए गए तो इसके बदले में मीर जाफर ने भी कुछ मांगा, मीर कासिम ने भी कुछ मांगा, माफ कीजिएगा जाफर नहीं कासिम। अब मीर कासिम ने क्या मांगा? अब मीर कासिम ये कह रहा है कि अगर ये सारी चीजें मैं आपको दूंगा तो इसके बदले आप हमें, इसके बदले आप हमें बंगाल की नवाबी देंगे, बंगाल की नवाबी। ठीक है, तो बंगाल की नवाबी इसने प्राप्त करी इसके बदले में। साथ ही साथ यह भी कहा कि आवश्यकता पड़ने पर, आवश्यकता पड़ने पर अंग्रेज सैन्य सहायता देंगे। ठीक है, अंग्रेज सैन्य सहायता देंगे, सैन्य सहायता देंगे, ये बात भी उसने मांग ली। साथ ही इस बात का वचन भी मांगा ब्रिटिशर्स से कि आप आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करें। ठीक है, तीसरा यह हुआ कि बंगाल के आंतरिक मामलों में, आंतरिक मामलों में अंग्रेजी हस्तक्षेप नहीं होगा, अंग्रेजी हस्तक्षेप नहीं होगा। अब इन चीजों को ध्यान में देख, ध्यान से देखें तो भले ही उसने बंगाल के कुछ प्रोविंसेस या कुछ जमीन जो है वो अंग्रेजों को दी, लेकिन नवाबी हनक बनी रहे उसके लिए उसने इन चीजों को मांग लिया है। देख सकते हैं आप, इसने अपने पक्ष में मांगा इस चीज को। और इस तरीके से 1760 में नवाब बनने के बाद इसने सबसे पहला जो काम किया वो काम ये किया कि जो आर्थिक स्थिति थी बंगाल की, जो निर्बल हो गई थी, उसे सुदृढ़ बनाने का कार्य किया। न सिर्फ आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ बनाया है, बाकी पूरे बंगाल में जहां जहां जो कमियां थी उसको सुदृढ़ करने का प्रयास किया। यानी बंगाल की स्थिति को, बंगाल की स्थिति को इसने क्या करने का प्रयास किया? सुदृढ़ करने का प्रयास किया, करने का प्रयास किया। अब इसके सुदृढ़ के प्रयास भी काबिल तारीफ हैं।
जो कि ब्रिटिशर्स को पसंद नहीं आए। सबसे पहला काम इसने जो किया वो किया सेना का पुनर्गठन। सेना का पुनर्गठन, जो कि मीर कासिम जो है, मीर जाफर जो है वो नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उसके यहां आंतरिक विद्रोह भी हो रहे थे और उन आंतरिक विद्रोहों में ब्रिटिशर्स का हाथ भी था, इस कारण से वो नहीं कर पा रहा था। यहां इसने पहले ही संधि रख ली कि आप इंटरनल मैटर में आप किसी प्रकार से इंटरफेयर नहीं करेंगे। इतना ही नहीं, सैन्य प्रशिक्षण हेतु, अब इनको सैन्य प्रशिक्षण देगा कौन? इसने सैन्य प्रशिक्षण हेतु यूरोपियन अधिकारियों को अपॉइंट किया। प्रशिक्षण हेतु क्या किया? प्रशिक्षण हेतु यूरोपियन अधिकारी। तो क्या ये यूरोपियन अधिकारी ब्रिटिशर्स रहे होंगे? क्या अंग्रेज खुद के खिलाफ सेना का प्रशिक्षण बंगाल के इस नवाब की सेना को देंगे? आपको इतना तो पता ही होना चाहिए कि ऐसा नहीं होगा। स्वाभाविक सी बात है, उसने कुछ दूसरे यूरोपियन जो अधिकारी थे उनको अपनी सेना में शामिल करने का प्रयास किया, जिसमें आर्मेनियन अधिकारी गुर्गिन खां का नाम सबसे ऊपर आता है। आर्मेनियन अधिकारी, आर्मेनियन अधिकारी गुर्गिन खान, गुर्गिन खान। अब अगर आप गुर्गिन खां का नाम याद रखेंगे तो आपको ध्यान रखना है कि ये यूरोपियन सेनापति के तौर पर बनाया गया था, लाया गया था, इसको सेनापति बनाया इसने। एक और मुस्लिम अधिकारी था जिसका नाम था मोहम्मद तकी खान। मोहम्मद तकी खान का भी नाम आपको याद रखना है, मोहम्मद तकी खान। मोहम्मद तकी खान ये मुस्लिम अधिकारी थे ये एक, इनको भी सैन्य प्रशिक्षण के लिए यहां पर रखा गया है। साथ ही साथ एक जर्मन सेनापति रखा था जिसका नाम था समरू। समरू, समरू नाम का एक जर्मन था जो कि इसके यहां का सेना का सेनापति भी बना। तो मतलब जो भी लोग इसके सैन्य स्थितियों को मजबूत कर सकते थे वो इसने करने का प्रयास किया। सैन्य शक्ति में जो इक्विपमेंट्स थे, जो हथियार थे, उनको भी बढ़ाने का प्रयास किया। मुंगेर में इसने तमाम सारी तोपें और तमाम सारी ऐसी तोड़दार वाली जो बंदूकें होती हैं जिनको मतलब उस समय काफ़ी एडवांस मानी जाता माना जाता था, उन बंदूकों की इसने व्यवस्था करनी शुरू की। और इतना ही नहीं, बंगाल, बिहार और उड़ीसा के जो उपद्रवी जमींदार थे, बंगाल, बिहार और उड़ीसा, यहाँ के जो जमींदार थे, इन जमींदारों को जमींदारों का दमन किया। अब आप देखिए, इसको ऐसे डिवाइड कर दें तो ये है राजस्व नीति, राजस्व राजस्व प्रणाली जो है उसकी, उसको इसने मजबूत करने का प्रयास किया एक तरीके से देखा जाए तो। ठीक है, यहां पे आप देख सकते हैं कि उसने क्या किया है, राजस्व मजबूत किया। और यहां पर यहां पर आप देख सकते हैं कि उसने सैन्य प्रणाली मजबूत की। और एक अच्छा राष्ट्र जो है या फिर एक अच्छा राज्य जो है उसकी सैन्य और आर्थिक स्थिति यदि अगर मजबूत हो तो स्वाभाविक सी बात है कि वो किसी भी प्रकार के संकट से निपटने के लिए तैयार हो सकता है। और यही कारण था जिस कासिम को इन्होंने गद्दी पर बैठाया था उसे भी ये समझ रहे थे कि मीर जाफर की तरह यह कठपुतली बनेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि मीर कासिम जो है इनके लिए योग्य सिद्ध नहीं हुआ, ब्रिटिशर्स के लिए योग्य सिद्ध नहीं हुआ। और क्योंकि ब्रिटिशर्स के लिए ये कासिम योग्य सिद्ध नहीं हुआ तो इसका मतलब ये हुआ कि कासिम और अंग्रेजों के बीच में संघर्ष हुए। यानी एक तरीके से देखा जाए कि जाफर को हटा के कासिम को लाना, उसकी जगह का परिवर्तन करना, एक तरीके से संघर्ष की निश्चितता को अपने साथ लेकर के आया। अब ये जो संघर्ष है इसके कुछ कारण हैं, उनके कुछ कारण तो आपको यहां से स्पष्ट हो गए होंगे, यहां से स्पष्ट हो गए होंगे कि भाई आप अपनी सैन्य प्रणाली मजबूत कर रहे हैं, आप अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत कर रहे हैं, संधि तो हुई है लेकिन ये संधि कहीं ना कहीं नुकसानदायी हो रही है अंग्रेजों के लिए, और ऐसा कोई भी काम जो ब्रिटिशर्स के लिए नुकसानदायी हो रहा हो वो अंग्रेजों को बर्दाश्त नहीं होगा। तो अंततः जो है धीरे धीरे दोनों के बीच में संघर्ष होने शुरू हुए। इन संघर्षों में सबसे पहला कारण जो था वो मीर कासिम की होशियारी थी, और कासिम नवाब बनते ही सबसे पहला काम उसने किया राजधानी राजधानी परिवर्तन या राजधानी का स्थान जो है वो बदला गया। पहले राजधानी हुआ करती थी मुर्शिदाबाद, और मुर्शिदाबाद में ब्रिटिशर्स का इंटरफियर बहुत ज्यादा बढ़ चुका था, बहुत ज्यादा। इसीलिए उसने मुर्शिदाबाद से राजधानी क्या कर दिया, मुर्शिदाबाद से राजधानी को मुंगेर मुंगेर स्थानांतरित किया, और मुंगेर स्थानांतरित करके यहां पर किलेबंदी करनी शुरू की, किलाबंदी की। और इस बात से अंग्रेज नाराज हुए, और नाराज होंगे ही क्योंकि उनके ऊपर उनका अधिकार जो बनना था वो जिसके द्वारा आप नवाब बनाए गए हैं उसी के नाक के नीचे से अगर आप उसको कमजोर करने का प्रयास करेंगे तो वो तो गुस्सा करेगा ही, ब्रिटिशर्स गुस्सा हो रहे थे इसीलिए। दूसरा जो इनके संघर्ष का कारण था वो व्यापारिक मतभेद था। अब व्यापारिक मतभेद जो है वो किस प्रकार से संघर्ष का कारण था? व्यापारिक मतभेद इस प्रकार से संघर्ष का कारण था अब फिर यहां पर फर्रुख शियर, फर्रुख शियर के द्वारा दिया गया जो फरमान है ना 1717 का, वो मतलब अंग्रेजों के लिए अलादीन का चिराग है और बंगाल के नवाबों के लिए एक तरीके से उस जिन की भांति है जो जिन अंग्रेजों की तरफ है और लगातार इनके इनके ऊपर कुपित रहता है वो। फर्रुख शियर ने फरमान जारी किया था और उस फरमान के हिसाब से अगर देखा जाए तो मुक्त व्यापार या चुंगी रहित व्यापार की जो दस्तक हैं वो ब्रिटिशर्स के पास थे। वो दस्तक जारी करते थे तो अंग्रेज जो है उनका फ्री ट्रेड होता था, यानी किसी भी अंग्रेज से उस तरीके की जो टैक्स वगैरह थे वो नहीं लिए जाते थे। अंग्रेजों ने इस दस्तक का दुरुपयोग करना शुरू कर दिया एक बार फिर से। हालांकि आपने देखा था कि प्लासी के युद्ध से पहले ये दस्तक का दुरुपयोग करते थे तो उसका विरोध तत्कालीन नवाब ने किया था, सिराजुद्दौला ने। और एक बार फिर से ये यही काम करने लगे मीर जाफर के समय में। मीर जाफर इसका विरोध नहीं कर पाया, लेकिन मीर कासिम ने इसका विरोध किया। अंग्रेजों ने फिर से वही काम करना शुरू किया कि जो जो दस्तक था वो भारतीय व्यापारियों को बेचने लगे, रिश्वत लेने लगे उनसे। अब अंग्रेजों को तो छूट थी कि आप मुक्त व्यापार कर सकते हैं, लेकिन भारतीय व्यापारियों को छूट नवाब ने नहीं दी थी तब फर्रुखशियर ने, और वो अभी भी उसी तरह जारी था। तो इन लोगों ने बंगाल की आर्थिक स्थिति को कमजोर करने और अपनी झोली भरने के लिए उन दस्तक को भारतीय व्यापारियों से बेचने लगे। वो दस्तक जिनके पास भी होता, कोई भी जो सरकारी आदमी है, जो नवाब के राजस्व अधिकारी हैं, वो उनसे उस दस्तक पे टैक्स वसूल नहीं कर सकते थे। तो अब वो दस्तक लोकल ट्रेडर्स के पास भी होने लगे और लोकल ट्रेडर्स ब्रिटिशर्स से इन दस्तकों को खरीदते थे, यानी रिश्वत देकर के खरीदते थे। और इससे जो व्यापार में हानि होने लगी उससे राजकोष पर सीधा फर्क पड़ता था कि भाई अंग्रेजों ने तो राजकोष में पैसा दिया नहीं और जो स्थानीय व्यापारी देते थे वो भी अब नहीं दे रहे थे और वो पैसा जा रहा था अंग्रेजों के पास। तो राज्य को आय की बहुत हानि होने लगी। और इन सब चीजों को लेकर के कासिम ने विंसिटार्ट से चर्चा की, बातचीत की, संधि की। यहां पर आपको ध्यान रखना है, कासिम जो था उसने विंसिटार्ट से, विंसिटार्ट आपको मालूम है कि ये नया गवर्नर बन करके आया था 1760 में। तो ये जो विंसिटार्ट है रॉबर्ट क्लाइव के जाने के बाद आया था, है ना। तो का, कासिम और विंसिटार्ट के बीच में एक समझौता हुआ और इस समझौते में नवाब ने विंसिटार्ट से कहा कि आपको चुंगी देनी होगी, चाहे न्यूनतम ही क्यों ना दें। तो 9% व्यापारिक चुंगी देने की बात यहां पर की गई, व्यापारिक चुंगी देने की बात की गई। और विंसिटार्ट ने यह मामला कलकत्ता काउंसिल के समक्ष रखा, क्योंकि ये अपनी तरफ से कोई निर्णय नहीं ले सकते थे। और कलकत्ता काउंसिल ने इस समझौते की जो शर्त थी उसे नामंजूर कर दिया। ठीक है, कलकत्ता ने, कलकत्ता काउंसिल ने, गवर्नर जनरल की जो काउंसिल है वो कलकत्ता काउंसिल ने क्या किया, उक्त समझौते को, समझौते को अस्वीकार कर दिया, अस्वीकार। और जब यह समझौता अस्वीकार हो गया तो नवाब को ये जो नाफरमानी है ये बर्दाश्त नहीं हुई। मार्च सत्रह में इस गुस्साए नवाब ने एक ऐसा कदम उठाया जिससे ब्रिटिशर्स तिलमिला उठे। उसने कहा, अब देखिए होता क्या था, दस्तक को अंग्रेज बेचते थे यहां के स्थानीय व्यापारियों को और उससे भारी जो रिश्वत है वो लेते थे। और जब इसके बदले यहां पर 9% व्यापारिक चुंगी की बात करी गई और कलकत्ता काउंसिल ने स्वीकार किया, क्यों दे भाई, हमें तो जब सीधा सीधा लाभ हो रहा तो हम क्यों दे पैसा, तो हम तो नहीं देंगे। तो गवर्नर, तो नवाब ने एक नया फरमान जारी किया और बड़ा विचित्र, इससे उसकी समझदारी प्रदर्शित होती है थोड़ी सी, थोड़ी सी और ज्यादा नहीं। मार्च सत्रह में, ध्यान रखेंगे, मार्च सत्रह में, अब सत्रह आ गए तो ये भी ध्यान रखना है कि इनका अंतिम समय आ गया है सत्रह नवाबी का। तो मार्च सत्रह में नवाब ने, नवाब ने फरमान जारी किया, फरमान जारी किया और फरमान जारी करके सभी व्यापारियों के लिए, समस्त व्यापारियों के लिए चुंगी जो है वो समाप्त कर दी। समस्त व्यापारियों के लिए, व्यापारियों हेतु चुंगी समाप्त। देखिए, हमें तो आर्थिक नुकसान हो ही रहा था, हमें मतलब अगर हम इनकी तरफ से सोच रहे हैं तो कासिम की तरफ से, कासिम सोचता है कि अगर ये हमारी बात नहीं माने हैं तो ये दस्तक तो बेच ही रहे हैं, बेच करके उनको फायदा हो रहा है, उस दस्तक की वजह से फ्री ट्रेड कर रहे हैं यहाँ के व्यापारी, और फ्री ट्रेड व्यापारी चाहते हैं, और जब व्यापारी फ्री ट्रेड करेंगे तो राजस्व में पैसा नहीं आएगा, तो अल्टीमेटली राजस्व में पैसा तो नहीं आ रहा है। तो जब राजस्व में पैसा नहीं आ रहा है तो क्यों ना ट्रेड फ्री ही कर दिया जाए। उससे फायदा ये होगा कि जनता हमारे पक्ष में हो जाएगी, व्यापारी हमारे पक्ष में हो जाएंगे, और व्यापारियों को वो जो दस्तक रिश्वत देकर के खरीदना पड़ता था वो खरीदने की आवश्यकता ही नहीं रहेगी। तो एक तो साथ मिलेगा हमें व्यापारियों का, दूसरा आर्थिक नुकसान होगा ब्रिटिशर्स का।
और इसी फरमान ने आगे चल करके, यही जो फरमान था आगे चल करके एक हत्याकांड को जन्म दिया, जिसे पटना हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। तो ये तीसरा कारण है जिसे आप पटना हत्याकांड के रूप में लिख सकते हैं। तीसरा कारण जो है, जो इनके संघर्ष का तीसरा प्रमुख कारण है, वो है पटना हत्याकांड। ये ब्रिटिशर्स ने नाम दिया है भाई, उनके लिए तो ये हत्याकांड ही था, लेकिन नवाब के तौर से अगर आप सोचेंगे तो ये प्रत्युत्तर था ब्रिटिशर्स को, जो अंग्रेज तिल तिल करके यहाँ के लोगों को मार रहे थे, तो सीधा मार डाला। कलकत्ता काउंसिल ने जब इस चीज को देखा कि ब्रिटिशर्स ने, ब्रिटिशर्स के खिलाफ नवाब ने यह कदम उठाया है, तो अंग्रेज तिलमिला उठे और उनकी तिलमिलाहट ने भी इस तरीके का एक कदम उठाया। कदम ये उठाया कि उस समय पटना में ब्रिटिशर्स का एक एजेंट था जिसका नाम था एलिस। उस एलिस से कहा गया कि उस एजेंट एलिस से कहा गया कि पटना पर आक्रमण करके पटना को कैप्चर कर लो पूरी तरीके से। तो जैसे आपने देखा कि बर्धमान था ब्रिटिशर्स के पास में, चटगांव था ब्रिटिशर्स के पास में, तो वो पटना को भी कैप्चर करना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने अंग्रेज अधिकारी एजेंट से कहा कि उस पर कैप्चर करो। पटना के पटना एजेंट या पटना के एक अधिकारी एलिस, एलिस ने पटना पर आक्रमण कर आक्रमण कर उस पर अधिकार कर लिया। उस पर क्या कर लिया? अधिकार कर लिया। और जब उस पर अधिकार कर लिया तो स्वाभाविक सी बात है, पटना एजेंट ने जब इस पर अधिकार कर लिया पूरी तरीके से, तो स्वाभाविक सी बात है कि यहां पर एक नई चीज हमको देखने को मिलती है। इससे नवाब को परेशानी हुई कि यार मतलब मतलब आपसी युद्ध चल रहे हैं, वो उनका नुकसान पहुंचा रहे हैं तो ये उनका नुकसान पहुंचा रहे हैं, ये उनका नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो वो नई चाल चल के उसका नुकसान पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। तो अब ये जो नई चाल चली थी जिस पर पटना पर ब्रिटिशर्स का अधिकार हो गया, नवाब शांत नहीं बैठा और नवाब ने सेना भेज करके पटना पर अधिकार कर लिया, आक्रमण कर। 24 जून सत्रह को, 24 जून सत्रह को नवाब ने पटना पर आक्रमण कर पुनः अधिकार कर लिया, पुनः अधिकार कर लिया। अब स्वाभाविक सी बात है कि अंग्रेज नहीं चुप बैठेंगे। तो देख रहे हैं आप कैसे बंदरबांट चल रहा है, अंग्रेज नहीं चुप बैठेंगे। अब कासिम ने जब यह अधिकार कर लिया तो जो एलिस था, एलिस जिसने पटना पर अधिकार कर लिया था, पटना का जो एजेंट था, उस एलिस सहित बहुत सारे ब्रिटिशर्स को कैद कर लिया गया और बहुत सारे ब्रिटिशर्स इसमें मारे भी गए।
ठीक है, एलिस को क्या कर लिया, एलिस कैद कर लिए गए। और एलिस के अलावा बहुत सारे जो अंग्रेज अधिकारी थे वो भी कैद किए गए, हालांकि कई तो युद्ध में मारे भी गए। और इन सब चीजों की वजह से ब्रिटिशर्स को एक बार फिर से गुस्सा आया और अंग्रेजों ने जेम्स एडम्स की नेतृत्व में एक सेना जो है वो मुर्शिदाबाद की तरफ रवाना की। जेम्स एडम एडम्स जेम्स एडम्स के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना जो है वो किस तरफ चल पड़ी? अंग्रेजी सेना मुर्शिदाबाद की तरफ चल पड़ी। मुर्शिदाबाद, मुर्शिदाबाद जो पहले राजधानी था, बंगाल की राजधानी था जो, मुर्शिदाबाद की ओर चल पड़ा। लेकिन इन्होंने मुंगेर ट्रांसफर कर दिया था। मुंगेर ट्रांसफर करने का मतलब ये नहीं कि मुर्शिदाबाद अंग्रेजों को दे दिया। तो जब ये सूचना मीर कासिम को मिली तो मीर कासिम जो है, मीर कासिम मुंगेर से चल दिया। मुंगेर जो इसकी राजधानी थी, मुंगेर से सेना लेकर के आया। अब देखिए दोनों लोग लड़ रहे हैं, ये प्रारंभिक लड़ाई है, ये सारी लड़ाई बक्सर के युद्ध का परिणाम, मतलब उसके लिए पृष्ठभूमि तैयार कर रही है, बक्सर का युद्ध नहीं है ये, ये चीज हमको ध्यान रखना है। और जब मुंगेर से ये सेना लेकर के आए, अंग्रेज उधर से सेना लेकर के आ रहे हैं, इधर से सेना लेकर के आ रहे हैं, दोनों में आपस में कई बार युद्ध हुए और कई बार मीर कासिम जो है वो पराजित हुआ। मीर कासिम जो है वो कई बार क्या हुआ, पराजित हुआ। हालांकि शुरुआत में एक युद्ध जीता भी, लेकिन बाद में ये पराजित ही होता रहा। और जब मीर कासिम पराजित हुआ तो 9 जुलाई उन्नीस को, 9 जुलाई उन्नीस को कोटवा के मैदान में इसको हार मिली। पहले कोटवा को मुर्शिदाबाद का एंट्री गेट माना जाता था, तो यहां पर इसकी हार हुई। उसके बाद मुर्शिदाबाद जिले में ही एक जगह थी गिरिया, इस गिरिया में भी इसकी हार हुई। गिरिया 2 अगस्त को यहां पर भी हारा, 2 अगस्त वही है उन्नीस अभी सब तिरसठ चल रहा है, अभी ये चौसठ पे बक्सर का युद्ध होगा, अभी तिरसठ चल रहा है, इसके पहले के छोटे मोटे युद्ध है। इसी तरीके से राजकमल में उदयनाला या उदव उद्धव नाला जगह थी, चार पांच सितंबर सत्रह सौ तिरसठ, और ये भी सत्रह सौ तिरसठ, और ये भी सत्रह सौ तिरसठ है, ऑब्वियस सी बात है। ठीक है, इस तरह की गलती वगैरह तो आप लोग लिख दिया करिए चैट बॉक्स में। तो चार से पांच सितंबर सत्रह सौ तिरसठ को अंग्रेजों ने उदयनाला के युद्ध में, जो कि राजकमल के निकट है, राजकमल जगह थी, राजकमल के निकट।
उदय नाला, या इसी को कहीं कहीं उद्धव नला के नाम से भी जाना जाता है। उद्धव नला या उदय नाला के युद्ध में ये पराजित हुआ, ये भी हार गया। तो ये तीन बैटल्स लगातार मीर कासिम जो है वो हारा, और हारने के बाद ये वहां से जो है मुंगेर होता हुआ पटना की ओर वापस गया। हार के पश्चात, हार के कारण कह सकते हैं, हार के कारण मुंगेर होता हुआ, मुंगेर होता हुआ, मुंगेर जो इसकी राजधानी थी और मैंने अभी आपको दिखाया भी था मैप में शुरुआत में, हुआ पटना की ओर वापस, पटना की ओर भागा। अब जब पटना की ओर भागा तो पटना में कैद थे इसके अंग्रेज अधिकारी। 148 कैदियों सहित, 148 कैदियों सहित एलिस जो है यहां पर गिरफ्तार है। और एलिस वही है जिसने सबसे पहले इस सब चीजों की शुरुआत करी है कलकत्ता काउंसिल के कहने पर। तो आप लोगों ने जैसे वहां पर ब्लैक होल की घटना देखी थी सिराजुद्दौला के समय में, कुछ वैसी ही घटना यहां पर हुई। इन 148 कैदियों को मार डाला। किसने मार डाला? कासिम ने। और क्यों मार डाला ये तो आपने ऊपर देखा ही। कासिम ने इतने सारे लोगों को मार डाला क्योंकि वो तीन युद्ध लगातार हारा, ये जगहें उसे छीन गई, अंग्रेज इसके खिलाफ होने लगे थे और इसी कारण उसने ये बदला ले लिया। अब यही जो मृत्यु कांड है इसी को ही बोला जाता है पटना हत्याकांड। इसी को ही क्या बोला जाता है? यही बोला जाता है पटना हत्याकांड। ठीक है, तो यही पटना हत्याकांड है। तो आप देखिए कलकत्ता में जो हत्याकांड हुआ था वो यहाँ पर कालकोठरी की जो घटना थी वो आपने देखा कि बैटल ऑफ प्लासी के समय में हुई और ये बैटल ऑफ बक्सर से ठीक पहले हुई। अब ये वाला जो हत्याकांड हुआ इसको फिर ब्रिटिशर्स ने उसी तरीके से बढ़ा चढ़ा करके बताना शुरू कर दिया कि अंग्रेजों का इन लोगों ने विरोध किया, और स्वाभाविक सी बात है कि अंग्रेज इस सब चीजों का बदला लेने के लिए तैयार हो उठे। अब अंग्रेज जो बदला लेने के लिए तैयार हो उठे हैं, लेकिन क्योंकि ये पटना भाग गया था, वहां से इसने हत्याकांड किया जो भी, उसके बाद वो वहां से भी भाग करके अवध की तरफ चला गया। पटना से भाग करके फिर वो पटना में हत्याकांड हुआ, उसके बाद वो अवध की ओर भाग गया। और इधर बंगाल के नवाबी खाली हो गई। ब्रिटिशर्स चाहते तो बंगाल के नवाबी जो है अपने पास रख सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं रखी। उन्होंने फिर से मीर जाफर को गद्दी पर बैठाया। तो अब सत्रह से 1765 पर जो है मीर जाफर, वही मीर जाफर फिर से गद्दी पर बैठा। मीर जाफर जो है सत्रह से अब 1765 तक फिर से गद्दी पर रहेगा।
और इसी दौरान आपको बक्सर का युद्ध देखने को मिलेगा। तो बक्सर के युद्ध के समय जो बंगाल का नवाब है वो मीर जाफर है, जिसे अंग्रेजों ने बनाया है। लेकिन एक बंगाल का नवाब है जो यहां से युद्ध अंग्रेजों से हार करके भाग गया है और उसने शरण ली है अवध की। ठीक है, अवध के नवाब जो शुजाउद्दौला हैं उनके पास चला गया है मीर कासिम। ठीक, मीर कासिम जो है इस दौरान इस दौरान मीर कासिम जो था, जो इनका दामाद था मीर कासिम, वो अवध के नवाब शुजाउद्दौला के पास गया, शुजाउद्दौला। ठीक है, तो अवध के अवध के नवाब शुजाउद्दौला के पास में ये उनकी शरण में चला गया और कुछ संधियां जो है उसने करी, कुछ वचन दिए हैं और दोनों वहां पर संधि हुई है। और अब इसी दौरान जो है आपको बक्सर का युद्ध देखने को मिलेगा। तो अब हम बात करेंगे बैटल ऑफ बक्सर की। अब हम बात करेंगे बक्सर के बक्सर के युद्ध की। तो अगर यहां पर आपसे कोई बक्सर के युद्ध के कारणों के बारे में पूछे तो आप मीर जाफर से शुरू करके दोबारा मीर जाफर के गद्दी बैठने तक जितनी कहानी मैंने आपको बताई है वो सारे कारण ही तो हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं प्लासी का युद्ध ही बक्सर के युद्ध का कारण भी बना। ना हुआ होता तो नौबत ही ना आती। तब शायद भारत में अंग्रेज अपने आप को एस्टेब्लिश करने के लिए उतनी गहराई से सोच भी नहीं सकते थे, क्योंकि मराठों का भी उदय होने लगा था। तो शायद दुनिया कुछ और होती भारत। बहरहाल बक्सर का युद्ध जो है वो हालांकि 22 अक्टूबर को लड़ा गया है 1764 में, लेकिन इस दौरान क्या क्या घटनाएं घटी थी उसके बारे में थोड़ा सा गौर करते हैं। मीर कासिम जो यहां से भाग गया था वो मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के साथ में और शुजाउद्दौला के साथ में एक संधि करता है। तो यहां पर एक संघ बनता है बक्सर के युद्ध के दौरान, कासिम संघ बनता है। अब कासिम संघ में कौन कौन शामिल है? कासिम संघ में एक तो कासिम शामिल है जो कि बंगाल का क्या है, अपदस्थ नवाब है, बंगाल का अपदस्थ नवाब। अपदस्थ नवाब का मतलब क्या है, पद से भगा दिया गया हो जिसको, बंगाल से भाग गया था ना ये युद्ध छोड़ करके। दूसरा शुजाउद्दौला है, शुजाउद्दौला ये कौन है? ये बंगाल के, माफ कीजिएगा, ये अवध के नवाब हैं, अवध के नवाब हैं। और तीसरा जो इसमें संघ में शामिल है वो है शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय, जो इनके समय में, जो मीर जाफर के समय में बंगाल के ऊपर नजर गड़ाए बैठा हुआ था, अली गौहर जिसको कहा गया है। तो शाह आलम द्वितीय जो है उस समय ये भी मुगलों के भागे हुए एक तरीके से शासक हैं। ये हैं मुगल बादशाह, मुगल बादशाह। और ये भी जो है इस समय अगर देखा जाए तो शुजाउद्दौला की शरण में। शुजाउद्दौला को ये अवसर की तरह दिखाई देता है और वो इनकी सहायता करने के लिए तैयार होता है। तो ये जो त्रिगुट बना है, इस त्रिगुट के खिलाफ उधर ब्रिटिशर्स भी तैयार हो रहे हैं। इस त्रिगुट के पास में बहुत बड़ी सेना है, तकरीबन 40 से 60 हजार सैनिक जो हैं इनके पास हैं, और इसकी तुलना में अंग्रेजों के पास बहुत कम सेनानी है। अंग्रेजों को जो लीड कर रहा है, ब्रिटिश जो सेनापति है, ब्रिटिश जो लीडर है, उसका नाम है हेक्टर मुनरो, हेक्टर मुनरो। और हेक्टर मुनरो भी अपनी सेना लेकर के इनसे लड़ने के लिए तैयार खड़ा है। दोनों लोग अपनी अपनी सेना लेकर के चलते हैं और दोनों लोगों की मुलाकात, अब अगर हम हेक्टर मुनरो की सेना की बात करें तो तकरीबन सात हजार के आसपास इनके पास सैनिक थे और तकरीबन 20 तोपें थी, 20 तोपें। और इस तरीके से इस शक्ति और इस शक्ति का आपस में आमना सामना होता है और इन्हीं दोनों का जो आमना सामना है वो कहाँ हो रहा है? बक्सर में हो रहा है। और बक्सर में ये जो आमना सामना हो रहा है इसकी डेट आपको याद रखनी है 22 अक्टूबर, 22 अक्टूबर 1764। 22 अक्टूबर 1764 में अंग्रेजों ने खुद अपनी सेना साथ में रख करके इस तीन बड़ी सेना का जो संयुक्त रूप है उस संयुक्त रूप के खिलाफ युद्ध किया। इस युद्ध में शुरुआत में मीर कासिम एक योद्धा की भांति लड़ा, लेकिन अंत में इसे हार ही देखनी पड़ी। इस संयुक्त सेना के तकरीबन तकरीबन बीस हजार लोग जो हैं वो युद्ध स्थल में मारे गए। हालांकि ब्रिटिशर्स का भी नुकसान हुआ, लेकिन उनके मात्र आठ सौ सैंतालीस के आसपास लोग मारे या घायल होकर के टोटल मिला के संख्या आठ सौ सैंतालीस से 850 के आसपास थी। मीर कासिम जो है वो युद्ध हार गया। मीर कासिम हार कर दिल्ली भाग गया, दिल्ली भाग गया। और बाकी के जो दो लोग थे, कौन कौन दो लोग थे? एक शुजाउद्दौला और एक शाह आलम द्वितीय। शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय ने, शाह आलम द्वितीय ने अंग्रेजों की शरण ले ली, यानी अंग्रेजों के सामने क्या हो गए, आत्मसमर्पित हो गए। तो ये चीज हमको यहां पर देखने को मिलती है। और फिर अंग्रेज जो हैं इनके साथ में क्या करते हैं, संधि करते हैं। और ये संधि करने के लिए एक बार फिर से रॉबर्ट क्लाइव वापस आता है। तो इस तरीके से हमको क्या देखने को मिला, अगर हम इस युद्ध के महत्व के बारे में देखें, युद्ध तो तुरंत खत्म हो गया, युद्ध शुरू होते ही खत्म हुआ, लेकिन क्या-क्या चीजें थी उसके पहले मैंने आपको बताया पूरा का पूरा युद्ध। अल्टीमेटली अगर हम युद्ध के महत्व की बात करें तो जहां प्लासी का युद्ध जो था वो षड्यंत्रों का एक खेल था, जिसमें राज दरबार के गद्दारों के साथ मिलकर के ब्रिटिशर्स ने छल कपट करके जहां पर उस युद्ध को जीता था, वहीं बक्सर का युद्ध विशुद्ध सैन्य शक्ति के आधार पर विजित किया था ब्रिटिशर्स ने। और ये विजय भारत में ब्रिटिश शक्ति के आरंभ को मजबूत कर देती है। कह सकते हैं कि बक्सर के इस युद्ध से ही भारत की विजय का जो रास्ता है वो पूरी तरीके से आश्वस्त हो गया। बंगाल पूरी तरीके से इस युद्ध के बाद कंपनी के शासन के अंदर चला गया और 5 जनवरी को, 5 जनवरी 1765 को जाफर की मृत्यु हो जाने के पश्चात, मीर जाफर की मृत्यु हो जाने के पश्चात उसका बेटा जो है वो गद्दी पर बैठा और जिसका नाम था नजमुद्दौला। नजमुद्दौला जो था वो पूरी तरीके से अगर हम देखें तो ब्रिटिशर्स की कठपुतली बन करके ही रह गया। आखिरकार आप देखेंगे कि बंगाल विजय में बक्सर के युद्ध का बड़ा महत्व हो गया। 1765 में रॉबर्ट क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव फिर से भारत आया, फिर से भारत आया और इस बार भारत आते ही सबसे पहले उसने वो कार्य करने शुरू किए जिससे कि भारत के ऊपर और बंगाल के ऊपर ब्रिटिशर्स की सीधी पकड़ मजबूत हो। सबसे पहले आपने देखा कि एक बहुत बड़ा हिस्सा जो उत्तर भारत का था वो बंगाल से लेकर के अवध तक अंग्रेज जीत चुके थे। इस प्रकार से उसने आते ही सबसे पहले, रॉबर्ट क्लाइव ने आते ही सबसे पहले मीर जाफर से, अब मीर जाफर की जब मृत्यु हो गई थी तो उसकी जगह पर उसका जो बेटा है नजीमुद्दौला, नजीमुद्दौला, उसने संधि करी। नजीमुद्दौला इसके अलावा शाह आलम द्वितीय, शाह आलम जो द्वितीय हैं, और जो अवध का नवाब है शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला, इनसे इसने क्या किया, सबसे पहले आते ही जो है इनसे संधि करी। इनसे क्या किया, आते ही संधि करी। और ये इनसे होने वाली जो संधि है वो कहलाती है इलाहाबाद की संधि, इलाहाबाद की संधि। और ये इलाहाबाद की संधि जो है वो दो चरणों में हुई। तो जो पहला चरण है उसे बोलेंगे इलाहाबाद की प्रथम संधि, इलाहाबाद की, हालांकि वो भी इलाहाबाद की संधि है, तो ये प्रथम संधि है। तो प्रथम संधि के बारे में पहले जानते हैं, प्रथम संधि के बारे में जानते हैं। मई के आसपास शायद जो रॉबर्ट क्लाइव है भारत आया था 1765 में, और 12 अगस्त को, 12 अगस्त 1765 को पहली संधि हुई। ये पहली जो संधि हुई थी ये शाह आलम द्वितीय और नजमुद्दौला जो था या नजीमुद्दौला जो था उसके बीच हुई। नजमुद्दौला, नजमुद्दौला, ठीक है, क्लियर। अब ये जो नजमुद्दौला है उसके बीच में नजमुद्दौला और उसके साथ साथ शाह आलम, शाह आलम द्वितीय, इनके बीच में संधि हुई। और साथ ही इनके बीच में मतलब इनको लेकर के क्लाइव ने संधि करी। क्लाइव तो है ही, तो क्लाइव ने पहले इन दोनों लोगों के साथ संधि करी। अब इस संधि में क्या कहा गया, कहा गया कि मुगल सम्राट जो है, अब देखिए मुगल सम्राट था शाह आलम द्वितीय, केंद्रीय सत्ता एक तरीके का भले ही कमजोर कमजोर थी लेकिन रिप्रेजेंटेटिव यही था। अब क्लाइव चाहता तो शाह आलम द्वितीय को गद्दी से हटा देता और गद्दी से हटा करके वो कुछ भी कर सकता था, लेकिन यहां इसने ऐसा नहीं किया। शाह आलम को एहसानों तले दबा दिया उसने। शाह आलम को एहसानों तले दबा करके उसने सबसे पहला काम यह किया कि शाह आलम को दो बड़े प्रांत प्रदान किए। शाह आलम को, शाह आलम जो द्वितीय है उसे कड़ा और इलाहाबाद, इलाहाबाद, यहां पर स्लैश का मतलब और से है, स्लैश का मतलब अथवा से नहीं है यहां पर, ठीक है। तो कड़ा और इलाहाबाद जिले जो है वो दिलवाए। अब ये कड़ा और इलाहाबाद जो जिले थे वो थे शुजाउद्दौला के पास, तो शुजाउद्दौला से भी आगे यही संधि करेगा वो।
स्वाभाविक सी बात है। इसके अलावा इसके बदले जब कड़ा और इलाहाबाद शाह आलम द्वितीय को मिला तो शाह आलम से जबरदस्ती एक फरमान जारी करवाया गया और जो बंगाल था, बिहार था और उड़ीसा जो था, उसकी पूरी की पूरी जो स्थायी कह सकते हैं कि जो दीवानी अधिकार है वो पूरी तरीके से कंपनी को दे दिए गए। दूसरा पॉइंट इसके लिए क्या किया गया, दूसरा पॉइंट हुआ इसमें कि बादशाह ने, बादशाह ने, हालांकि इनको बादशाह तो कहना ही नहीं चाहिए उस समय, बादशाह ने अंग्रेजों को, अंग्रेजों को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी का, उड़ीसा की पूरी की पूरी दीवानी का फरमान जारी किया कि लो भाई ले जाओ, लूटो। और इतना ही नहीं, इसके बदले अंग्रेजों ने एक काम और किया, शाह आलम द्वितीय को 26 लाख वार्षिक पेंशन जो है वो नियुक्त कर दी उसकी। 26 लाख वार्षिक पेंशन, 26 लाख वार्षिक पेंशन पर, यानी कि अपने राजस्व का कुछ नहीं रखेंगे आप, सारा राजस्व ब्रिटिशर्स को देंगे, इसके बदले ब्रिटिशर्स आपको 26 लाख रुपए पेंशन देंगे। सिंपल सी बात है, 26 लाख रुपए पेंशन पर बादशाह नियुक्त हुए हैं ये। अब आप सोचिए, यानी कि बादशाह काहे के हैं भाई, फिर आप आपकी बादशाह तो ब्रिटिशर्स के बाद गिरवी रख गई, रख दी गई। इतना ही नहीं, कंपनी ने इनसे उत्तरी सरकार भी ले लिया। कंपनी को उत्तरी सरकार, आप जानते हैं उत्तरी सरकार कौन सी जगह है? कहीं कहीं इसको उत्तरी सरकार भी कहा जाता है, जो हैदराबाद का, हैदराबाद के उत्तर का जो भाग है उसको उत्तरी सरकार कहा जाता है। ठीक है, उसको क्या कहा जाता है? उत्तरी सरकार कहा जाता है। तो ये जो हैदराबाद के उत्तरी सरकार की जो जागीरदारी है, वो जागीरदारी भी किसके पास से ली गई? जागीरदारी किसको मिल गई? अंग्रेजों को। इसकी जागीरदारी भी अंग्रेजों को दी जाएगी, ऐसा जो है बादशाह ने साइन कर दिया। तो ये है इलाहाबाद की पहली संधि, जिसमें इलाहाबाद और कड़ा जो है वो शाह आलम द्वितीय को मिले हैं। शाह आलम द्वितीय को 26 लाख रुपए की पेंशन मिली है। इसके बदले ने शाह आलम ने अपनी नवाबी जो है गिरवी रख दी है, बादशाह जो है वो गिरवी रख दी है। सिंपल सी बात यह है। इसके बाद होती है इलाहाबाद की दूसरी संधि। इसके बाद आपको देखने को मिलेगी इलाहाबाद की दूसरी संधि, इलाहाबाद इलाहाबाद, और इसकी जो है आपको द्वितीय संधि देखने को मिलेगी। आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए कि किसके किसके बीच हुई होगी ये। पहली संधि 12 अगस्त को हुई थी। पहली संधि की अगर हम बात करें, ये वाली, ये हुई 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में, ठीक है। और ये हो रही है चार दिन बाद, ये हो रही है 16 अगस्त 1765 को, ये वाली संधि हो रही है। अब ये वाली जो संधि हो रही है वो किसके साथ होगी? ये अवध के नवाब के साथ होगी, शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच, ठीक है। ये तो बहुत सरल सा है, रॉबर्ट क्लाइव, इसमें कोई भी खास कठिन आपको नहीं लगा होगा। अब ये जो संधि हुई है उस संधि में पहली शर्त तो वही हुई होगी जो मैंने दूसरी संधि के समय में आपको बताया था। क्या बताया था कि भाई कड़ा और इलाहाबाद मिल रहे हैं शाह आलम को, जो कि उनके हिस्से में है नहीं, जो कि किसके हिस्से में है, वो है शुजाउद्दौला के हिस्से में। तो इस संधि में सबसे पहले ब्रिटिशर्स ने यही कहा कि आप क्या करेंगे, आप कड़ा एवं कड़ा एवं इलाहाबाद, इलाहाबाद ये दोनों किसको दे देंगे, बादशाह शाह आलम, शाह आलम द्वितीय को देने का वादा करेंगे, देने का वादा करेंगे। तो इस संधि में सबसे पहले तो ये वादा किया गया कि आप ये नवाबी जो है वो किसको दे देंगे, इन जगहों का जो राजस्व का अधिकार है, ये जो जगहें हैं ये आप बादशाह को दे देंगे। बादशाह को देने का मतलब ये हुआ कि वहां से होने वाली जो राजस्व है वो बादशाह के खजाने में जाएगी, और बादशाह के खजाने में से बादशाह को कुछ मिलना नहीं है सिवाय कि 26 लाख रुपए वार्षिक के। इसका मतलब वहां से आने वाला राजस्व भी ब्रिटिशर्स के पास आने वाला था। सिंपल सी बात यह है। लेकिन कहने को मुगल सम्राट के पास वहां तक की बादशाहत हो गई। इतना ही नहीं, क्योंकि प्रमुख रूप से इसमें योगदान जो था कासिम का, शाह आलम द्वितीय ने दिया था, इसलिए शाह आलम द्वितीय को युद्ध का हर्जाना भी भरना पड़ा। और शुजाउद्दौला को, शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला को युद्ध का हर्जाना भी भरना पड़ा, युद्ध का हर्जाना। और कितना भरा उन्होंने युद्ध का हर्जाना? 50 लाख रुपया। तो ये तो सीधा सीधा राजकोष में आ गया ब्रिटिशर्स के पास, सीधा सीधा। चुनार जो जगह थी, चुनार पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया, चुनार पर, चुनार पर अंग्रेजों का अधिकार होगा, अंग्रेजों का अधिकार।
और जब ये कहा गया कि भाई चुनार पर अंग्रेजों का अधिकार होगा तो यहां का राजस्व भी ब्रिटिशर्स के पास जाएगा। तीसरा, चौथा कहा गया अवध में, अवध में कंपनी के लिए व्यापारिक चुंगी, व्यापारिक जो चुंगी है वो समाप्त हो जाएगी। जैसा बंगाल में था वैसा ही व्यापारिक चुंगी खत्म। अब यहां पर भी सीधा ट्रेड होगा, फ्री ट्रेड होगा। कुछ रियासतें थीं, कुछ लोकल जागीरदार थे जिनकी जागीरदारी को शुजाउद्दौला ने कैप्चर कर लिया था। इसमें एक नाम आता है बलवंत सिंह का। गाजीपुर और बनारस की, ध्यान रखेंगे, गाजीपुर, गाजीपुर और बनारस, इन दोनों जगहों की जागीरदारी, जागीरदारी लौटाई गई, लौटाई गई, किसको लौटाई गई? बलवंत सिंह को, बलवंत सिंह को। और ये तो अंग्रेजों की शरण में थे एक तरीके से, इनको लौटा दी गई। अवध की पूरी सुरक्षा की जिम्मेदारी ये अंग्रेजों को करनी थी। अवध की जो सुरक्षा थी, अवध की सुरक्षा अंग्रेज करेंगे, अंग्रेज करेंगे। तो ये तो बड़ी भारी जिम्मेदारी आ गई अंग्रेजों के पास। तो ऐसी कोई बड़ी भारी जिम्मेदारी नहीं आई थी। इसकी सेना का खर्च जो है, सेना का खर्च जो है नवाब करेगा। तो मतलब आप तो फ्री में जबरदस्ती सेना की सुरक्षा, तो अब अगर नवाब ही खर्चा कर रहा है तो नवाब ही सुरक्षा कर रहा हुआ, यही हुआ ना। ऐसा नहीं था, ऐसा था कि सैनिक अंग्रेजों के होंगे, सुरक्षा वो अंग्रेजों की, वो अवध की करेंगे और उसका खर्चा जो है वो नवाब उठाएगा। और इन सब के बदले, इन सब चीजों के बदले शुजाउद्दौला को मिला क्या? अवध की नवाबी, अवध की नवाबी। इतनी नवाबी पाने के चक्कर में ही केवल इस व्यक्ति ने इतनी सारी संधियां करो। संधि करने के अलावा कोई दूसरे रास्ते भी तो नहीं थे। आपने बंगाल की सहायता करी थी लालच में, लालच एक लालची का साथ देने का, और वो लालची जो बंगाल गंवा बैठा था, हालांकि योग्य था, ये तो लालची ही, मीर जाफर का दामाद था मीर कासिम। तो ये सारी चीजें आपको अल्टीमेटली देखने को मिली। आप यहां पर देखोगे कि एक तरीके से इलाहाबाद की संधि ने पूरी तरीके से बंगाल, बिहार, उड़ीसा और अवध को पूरी तरीके से अंग्रेजों के हाथों की कठपुतली बना करके रख दिया। अब इन सब चीजों में आपको एक चीज थोड़ी सी ऑड लग रही होगी, वो ये लग रही होगी कि भाई बंगाल और अवध और जो केंद्रीय सत्ता थी जो आ, कह सकते हैं बादशाह के हाथ में, वो सारी चीजों पर तो अंग्रेज जीत गए थे। इन जगहों को उस उन अंग्रेजों ने लौटा क्यों दिया? बंगाल की नवाबी बंगाल के नवाब को दी गई, नवाब के बेटे को दी गई, वो नवाब ही बना। अवध की नवाबी अवध के नवाब को वापस कर दी गई। आपने देखा कि केंद्रीय शक्ति जो जो मुगलों के पास थी वो मुगलों को वापस कर दी गई। चाहता तो ऐसा कर सकता था रॉबर्ट क्लाइव, लेकिन वो ऐसा नहीं किया। ऐसा इसलिए नहीं किया कि अगर हम मुगलों की बात करें और बंगाल की बात करें तो ये इतने बड़े प्रांत थे कि अगर पूरी चीजें ये ब्रिटिशर्स सीधे ले लेते तो भारत की राजनीति के बारे में तो मालूम था नहीं इनको ज्यादा। वहां की जनता के साथ अभी इन्होंने व्यापार किया था, लेकिन बाकी चीजें नहीं जानते थे कि कैसे शासन संभाला जाए, कहां से राजस्व आता है, कैसे आता है, इन सब चीजों की जानकारी उनको नहीं थी। और ये एक बड़ा बोझ हो सकता था और ये बड़ा बोझ इनके व्यापार को नुकसान पहुंचा सकता था। इसलिए अपने नाम से इन्होंने ये दो टट्टू बैठा थे बैठा दिए थे एक तरीके से, वो बंगाल में नवाब हो या फिर वो दिल्ली का बादशाह हो। और रही बात अवध की, तो अवध इसलिए वापस कर दिया गया था कि अगर अवध जो है शुजाउद्दौला को वापस ना किया जाता तो शुजाउद्दौला के मराठों से मिलने की संभावना थी और इससे मराठों की शक्ति बढ़ सकती थी और पुनः विद्रोह हो सकता था। तो इसने उसको अवध जो है वापस कर दिया और अवध जो है वो अंग्रेजों और मराठों के बीच में एक बफर स्टेट की तरह काम करने लगा। बहरहाल अगर हम थोड़ा और आगे बढ़ें तो अगले नवाब के तौर पर जो हमको देखने को मिलेगा वो नजीबुद्दौला है। यहां पर मैंने आपको थोड़ी देर पहले नजीमुद्दौला के बारे में बताया है। ये नजमुद्दौला जिसने संधि करी इलाहाबाद की, ठीक है, तो यही अगला नवाब बना नजमुद्दौला। और जो ये नजमुद्दौला है, और इसके साथ तो मैंने आपको बताया कि अभी संधि हुई है इलाहाबाद की, पहली संधि हुई है 1765 से लेकर के 1766 तक ही, 1765 से लेकर के 1766 तक ही ये नवाब रहा। उसके बाद इसकी मृत्यु हो गई। और इस दौरान आ, क्योंकि ये आ, कह सकते हैं कि अल्पवयस्क थे और बहुत ज़्यादा चीज़ों की जानकारी थी नहीं, तो मोहम्मद रज़ा खां को इसने, मोहम्मद रज़ा खां, मोहम्मद रज़ा खां जो थे, इनको नायब के पद पर नियुक्त किया। नायब का पद बनाया गया और नायब के पद पर इनको नियुक्त किया गया है। बेसिकली उनके नाम से अब ये जो है, जो मालगुजारी और जो राजस्व वगैरह है, सुरक्षा वगैरह जो है, उसको वसूलेंगे या फिर उसकी जिम्मेदारी संभालेंगे। और नजमुद्दौला जो है, इनको नवाब रहेंगे, ये नवाब रहेंगे, लेकिन कुछ करेंगे नहीं। बदले में इनको 50 लाख रुपए वार्षिक पेंशन मिलेगी। 50 लाख रुपए वार्षिक, वार्षिक क्या मिलेगी? पेंशन मिलेगी।
तो बंगाल में नवाब नवाब केवल नाम का रह गया था, सत्ता जो है वो क्लाइव के हाथ में ही थी एक तरीके से। सत्रह में इसकी मृत्यु के बाद सैफुद्दौला जो है वो गद्दी पर बैठा। नजमुद्दौला के बाद सैफुद्दौला गद्दी पर बैठा। कब बैठा? सत्रह में। और बहुत ज्यादा दिन नहीं, 1770 तक जो है ये यहां पर गद्दी पे बैठा रहा, 1770 तक ही रहा ये। और जब ये नवाब बने तो नवाब की जो वार्षिक पेंशन है इसको घटा दिया गया और घटा करके 12 लाख रुपए कर दिया गया। कितना कर दिया गया? इनकी जो संपूर्ण जो पेंशन थी उस पेंशन को घटा करके पेंशन जो है वो 12 लाख कर दी गई, 12 लाख पेंशन। और इसके अलावा जो बंगाल, बिहार और जो उड़ीसा था उसकी सारी की सारी जिम्मेदारी अब ब्रिटिशर्स के हाथ में इन्होंने दे दी। सैफुद्दौला के बाद जो अगला नवाब बना वो मुबारकुद्दौला हुआ। इसके बाद जो अगला नवाब बना वो कौन हुआ? मुबारकुद्दौला। और मुबारकुद्दौला जो है वो सत्रह सौ सत्रह सौ सत्तर से लेकर के 1775 तक नवाब बना रहा, शासक बना रहा। और ये कहने का नवाब है, मतलब एक तरीके से हम इसको कह सकते हैं कि अंतिम नवाब है बंगाल का। अंतिम नवाब कहाँ का? बंगाल का, अवध का नहीं। अवध में तो अभी जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आएगी तब आएगा वहां पर, लेकिन यहां पर नवाबी जो है वो खत्म हो गई बंगाल की। बंगाल का ये अंतिम नवाब हुआ। इसकी पेंशन घटा करके 10 लाख रुपए वार्षिक कर दी गई, 10 लाख वार्षिक, बिल्कुल इसकी पेंशन जो है लगभग सीमित कर दी गई। और इतना ही नहीं, इसी के समय में अगर हम देखें तो वॉरेन हेस्टिंग्स ने क्या किया, इसी के समय में वॉरेन हेस्टिंग्स ने हेस्टिंग्स ने नवाब का जो पद था, नवाब का पद जो था उसी को ही समाप्त कर दिया और पूरी तरीके से बंगाल जो था वो अंग्रेजों के अधीन हो गया, वो अंग्रेजों की प्रेसिडेंसी के अकॉर्डिंग ही चलेगा पूरी तरीके से। और इस नवाबी को खत्म करने का जो फरमान रॉबर्ट वॉरेन हेस्टिंग्स ने दिया, आदेश पर या इस फरमान पर अगर हम देखें, इस आदेश पर कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट ने, जो उस समय सुप्रीम कोर्ट थी कलकत्ता में थी, आगे चल करके कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अपनी मोहर जो है यानी एक्सेप्टेंस दे दी, यानी कि अपनी स्वीकृति जो है वो, अनुमति जो है वो दे दी। और जो आपको मालूम है कि सत्रह सौ चौहत्तर में बंगाल में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी, बंगाल के इसी सुप्रीम कोर्ट के पहले आ, कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट के जो पहले जज जो थे, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो थे, जिनका नाम था सर एलिजाह इम्फे, उसी एलिजाह इम्फे ने मुबारकुद्दौला को फैंटम की उपाधि दी थी, बेताल। ठीक है, तो इम्फे ने इम्फे ने मुबारक को मुबारक को फैंटम की उपाधि दी थी भाई, फैंटम, फैंटम की उपाधि। बड़ी हास्यास्पद चीज है भाई ये सब। तो ये एक छोटा सा पॉइंट है जो आपको ऐसे याद रखना है जनरली। अब ये जब समाप्त हुआ तो इसके बाद शुरू हुआ बंगाल में द्वैध शासन। इसके बाद बंगाल में क्या शुरू हुआ? बंगाल में द्वैध शासन शुरू हुआ। और इस द्वैध शासन के बारे में मैं आपको ओरली बता रहा हूं, आप इसको सुनिएगा और सुन करके अपने नोट्स ध्यानपूर्वक खुद बनाइएगा। वास्तविक रूप में ये जो द्वैध शासन है 1765 से शुरू हुआ और तब तक चलता रहा जब तक कि वॉरेन हेस्टिंग्स जो है 1772 में बंगाल का गवर्नर नहीं बन गया। तो 1765 से लेकर के 1772 तक चला। हुआ यूं कि जो शांति और सुरक्षा की जो जिम्मेदारी थी, इसे निजामत कहा जाता था, वो निजामत नजबुद्दौला को दी गई थी, जो मैंने आपको यहां पर शुरुआत में बताया है ना। ये किसको दी गई थी? नजमुद्दौला, यहां पर, ठीक है। और ये जो नजमुद्दौला है उसने ये जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि यहां पर देखिए, ये नजमुद्दौला जो है जब गद्दी पर बैठा तो मोहम्मद रजा खां को नायब के पद पर बैठाया गया था। तो इनका काम क्या था? केवल पेंशन उठाना, और इनकी जगह पर काम करने का काम रखा गया था नायब के द्वारा। और नायब जो काम करता था उसका काम यही था। क्या काम था? उसका काम था यही जिसको आप कहते हैं कि शांति सुरक्षा बनाए रखना और सुव्यवस्था बनाए रखना, इसी को निजामत बोला था। तो, तो निजामत का जो अधिकारी था वो यही था। इसके अलावा जो सैन्य सुरक्षा थी, प्रदेश की जो सैन्य सुरक्षा है और जो मालगुरा मालगुजारी की जो व्यवस्था है वो अपने पास रॉबर्ट क्लाइव ने रखी हुई थी। लेकिन दिक्कत यह थी कि मालगुजारी जो उसने अपने पास रखी थी वो मालगुजारी के बारे में कुछ खास जानता नहीं था, इसलिए आगे चल करके उसने मालगुजारी और न्याय करने का जो अधिकार है उसके लिए अधिकारियों के पद बनाए और उन अधिकारियों के पद पर भारतीय अधिकारियों को ही अपॉइंट किया। जैसे कि नायब के पद पर मैंने आपको दिखाया यहां पर, जैसे कि नायब के पद पर आपने देखा कि मोहम्मद रजा खां को अपॉइंट किया गया बंगाल में। इसी तरीके से बिहार में इसने सिताब राय को उसने अपॉइंट किया, कहां पर? बिहार में। और इसी तरीके से राय दुर्लभ जो प्लासी के युद्ध से गद्दारी करता आया है और अंग्रेजों का वफादार रहा है, उसे उड़ीसा की जो है वो सूबेदारी दी गई, या उड़ीसा का जो नियाबत है उसको नियुक्त किया गया। तो ये बंगाल के द्वैत शासन में सारी चीजें चल रही हैं। इसका मतलब ये हुआ कि क्लाइव के हाथों में सारी चीजें हैं, लेकिन क्लाइव ने क्या कर रखा है कि दूसरी तरफ अंग्रेजों के नवाबी के अंदर अगर हम देखें तो उस नवाबी के अंदर जो है एक नया पद बनाया हुआ है जिसे निजामत कहा जा रहा है। तो निजामत वगैरह की निजामत वगैरह की जो जिम्मेदारी है वो भारतीयों के हाथ से करवा रहा है। तो यही द्वैत शासन है जो प्रारंभ हुआ था बंगाल में। अब इस निजामत के कुछ तो लाभ हुए और कुछ हुई हानियां।
अंग्रेजों को इससे कुछ लाभ भी हुआ और कुछ जो है बंगाल को इसको इससे हानि हुई। लाभों की अगर हम बात करें तो लाभ में सबसे पहली बात तो यह था कि निजामत का जो काम था वो नवाब के जो अधिकारी थे उन्हीं से करवाया जाता था। ये सारे नवाब के अधिकारी थे, अभी थोड़ी देर पहले जो नाम बताया। दीवानी का कार्य जो है रॉबर्ट क्लाइव ने खुद अपने पास रखा था और इसकी वजह से हालांकि इन दोनों के ऊपर ये चाहता तो अपनी पकड़ बना के रख सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि अगर ऐसा वो करता तो उसके व्यापार में उसका नुकसान हो सकता था, क्योंकि इनकी ठीक तरीके से जानकारी नहीं थी। तो एक तरीके से जो कार्यभार था वो हल्का हो गया। मालगुजारी जो थी और जो न्याय व्यवस्था थी वो भारतीयों से कराई गई और भारतीयों से कराने की वजह से रॉबर्ट क्लाइव को भारतीयों का सहयोग प्राप्त हुआ और आर्थिक स्थिति जो है वो एक तरीके से ब्रिटिशर्स की सुदृढ़ होनी शुरू हुई। और आर्थिक स्थिति की अगर हम बात करें तो तकरीबन 1772 से ले पैंसठ से लेकर के 1772 तक बंगाल और बिहार से मात्र अगर देखा जाए तो तीन करोड़ रुपए की मालगुजारी जो है वो प्राप्त हुई थी, तीन करोड़ रुपए की। और इससे जो भारत में अंग्रेजी साम्राज्य की जो नींव थी वो पड़नी थी वो पड़ गई। लेकिन अगर हम द्वैत शासन की हानि की बात करें तो यहां पर कुछ हानियां भी हुई हैं और यह हानि सीधे तौर पर बंगाल को हुई है। इस हानि में वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो नवाब का जो आदेश है उस आदेश की परवाह कौन करता था? कोई नहीं। केंद्रीय सत्ता किसके पास थी? डिवाइडेड थी, किसी के पास नहीं थी। किसानों का आर्थिक शोषण होना शुरू हो चुका था और किसानों का आर्थिक शोषण कुछ इस तरीके से हो रहा था कि जो जमींदारियां थीं वो ब्रिटिशर्स बांटते थे और जमींदारी बांटने के लिए वो नीलामी प्रथा को शुरू कर चुके थे। जो जमींदार जितनी ज्यादा नीलामी करेगा उसको उस, उस जगह की जिम्मेदारी दे दी जाती थी। ऊंची ऊंची नीलामी पर जमींदारों को जमींदारी मिलती थी। इसका परिणाम यह होता था कि वो जमींदार अपने अंडर में आने वाले किसानों से उसकी वसूली निर्दयतापूर्वक करते थे। आगे चल करके 1760 में, 1770 में भीषण अकाल पड़े और इस भीषण अकाल में भी जहां बंगाल की एक तिहाई जनता प्रभावित हुई, वहीं अगले ही साल यानी 1771 में 10% लगान की वसूली ब्रिटिशर्स ने बढ़ा दी। कंपनी आर्थिक शोषण की नीति को अपनाने शुरू कर चुकी थी पूरी तरीके से। बुरी तरीके से जो है लूट मार की स्थिति बंगाल में चल चुकी थी। बंगाल को सोने की चिड़िया की तरह, एकदम सोने की अंडा देने वाली चिड़िया की तरह उनको, उन लोगों ने उसको पा लिया था। वेरलस्ट नाम के एक ब्रिटिश अधिकारी हैं, वो लिखते हैं कि स्थिति इतनी ज्यादा खराब हो चुकी थी कि शायद ही कोई दूसरी भ्रष्ट जगह पूरे विश्व में रही होगी जैसी अंग्रेजी कह सकते हैं कि सरकार उस समय बंगाल में थी।
उद्योग धंधे पूरी तरीके से प्रभावित हो चुके थे। लॉर्ड कॉर्नवालिस कहता है या जॉर्ज कॉर्नवालिस कहता है, लॉर्ड कॉर्नवालिस नहीं, जॉर्ज कॉर्नवालिस कहता है 1765 से लेकर के 1785 के बीच में ब्रिटिशर्स ने और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार ने जितनी भ्रष्टता दिखाई है, जितनी झूठी ये सरकार थी, जितनी आ, आ, कह सकते हैं कि बुरी ये सरकार थी, इतनी बुरी सरकार शायद ही कहीं रही होगी तत्कालीन विश्व में। इस तरीके से बंगाल पूरी तरीके से आर्थिक शोषण और अनियमितता का जब शिकार हो गया तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ब्रिटेन में बैठे हुए अधिकारी थे उन्हें चिंता हुई और उन्होंने इस द्वैध शासन के अंत करने के लिए वॉरेन हेस्टिंग्स को जो है सुझाव दिए। फाइनली 1772 में वॉरेन हेस्टिंग्स ने इस द्वैध शासन को समाप्त कर दिया और पूरी तरीके से बंगाल की जिम्मेदारी जो थी वो अपने हाथ में ले ली और 1773 तक वो बंगाल का गवर्नर जनरल बन गया। इस तरीके से 1773 तक हम पहुंच चुके हैं और बंगाल को पूरी तरीके से हम इतिहास के पन्नों से अगर हम देखें तो अंग्रेजों के हाथों में सौंप चुके हैं। तो मुझे इस चीज को पढ़ाने के पश्चात आपसे पूरी ये उम्मीद है कि आपको ये पूरा का पूरा अध्याय ठीक तरह से समझ में आया होगा। आपने हर चीज ध्यान से सुनी, देखी, जानी और समझी होगी और हर चीजों की जो उचित उत्तर हैं वो आपने तैयार किए होंगे। किसी को किसी भी प्रकार की कोई समस्या हुई हो, कोई पॉइंट समझ में ना आए हो, स्टोरी का कोई भाग जो आपसे मिस हो गया हो, तो पहले तो आप रिवाइज करिएगा। रिवाइज करने के बाद भी यदि समझ में ना आए तो आप हमसे पूछिएगा। इस लेक्चर की पीडीएफ आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं विरद दुबे जीरो वन इस टेलीग्राम पर, और अपने विचार हमारे साथ व्यक्त कर सकते हैं या कोर्स से संबंधित किसी भी प्रकार की डिटेल की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे इंस्टाग्राम से आप जुड़ सकते हैं। ठीक है, और इंस्टाग्राम में भी मैं विरद दुबे जीरो वन के नाम से ही पाया जाता हूं। फेसबुक में भी हम विरद दुबे जीरो नाम से ही हैं, तो आप कहीं पर भी इस नाम से सर्च करेंगे तो हम आपको मिलेंगे। आपको मालूम है फैकल्टी कोड आपको लगाना है। क्या फैकल्टी कोड लगाना है भाई? आपको फैकल्टी कोड लगाना है Virad live, V I R A D L I V E. ये कोड का इस्तेमाल करिए और आज ही एडमिशन लीजिए और ये फीस जो है आपको पेड कोर्स के लिए 18,999 में पड़ जाएगी। ठीक है, रुपए 18,999 मात्र। इसके बाद 7 फरवरी से ये डेट बढ़ने वाली है, इसलिए आज ही के आज आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। बाकी क्लास आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमसे सोशल मीडिया पर यहां पर कनेक्ट हो सकते हैं। आज की सभा में फिलहाल इतना ही। कल मुलाकात करेंगे एक नए अध्याय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।